नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel R K Verma electrical पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे हम कि सभी के दिमाग में एक क्वेश्चन रहता है कि हमारा ट्रांसमिशन लाइन में जो आपने देखी होंगी बॉल, इस प्रकार की जो बॉल लगी हुई, रंग बिरंगी बॉल लगी हुई होती हैं, वो आपका क्यों लगाई जाती हैं और इनका क्या कार्य है। तो चलिए फिर विस्तार से बात करेंगे वीडियो में। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। और आप टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए फिर बात करते हैं। दोस्तों, ये क्वेश्चन सभी के दिमाग में आता होगा कि आपने देखा होगा इस प्रकार की जो बॉल होती है ट्रांसमिशन लाइन में, यानी रंग बिरंगी कलर की जो बॉल होती हैं वो क्यों यूज़ करी जाती हैं और इनका क्या कार्य है। और ये दोस्तों, इस प्रकार की आपने बॉल देखी होंगी और सभी प्रकार की ट्रांसमिशन लाइनों में ये नहीं नहीं लगाई जाती हैं, लेकिन कुछ ही जगहों पर इनका प्रयोग किया जाता है। तो क्यों किया जाता है, ये आपका क्वेश्चन सभी के दिमाग में आता है और आपसे इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रीशियन के इंटरव्यू में आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो चलिए फिर देखते हैं क्यों यूज़ की जाती हैं। तो दोस्तों, बेसिकली ये जो बॉल होती हैं आपकी, वो वो जान और माल की हानि से बचाने के लिए प्रयोग में लाई जाती हैं। बेसिकली प्रोटेक्शन के लिए प्रयोग में लाई जाती हैं, जहां पर आप आपने देखे होंगे पहाड़ी क्षेत्रों और एयरपोर्ट के आसपास का जो क्षेत्र होता है, यानी रनवे के आसपास का, और आपके नदी इत्यादि वगैरह के आसपास की जो ट्रांसमिशन लाइन है, वहाँ पर इन बॉलों को आपको प्रयोग किया जाता है, जिससे कि आपके जो एयरक्राफ्ट और छोटे हेलीकॉप्टर, वायुयान इत्यादि लाइन में आकर ना टकराएं। इस प्रकार आप देख रहे होंगे, यदि इस प्रकार इन ट्रांसमिशन लाइनों पर प्रत्येक वायर में एक बॉल लगा दी जाती है, जिससे कि ये सिग्नल उनको मिल जाए और वो अपनी दूरी, उचित दूरी इनसे बनाए रखें, जिससे कि प्रोटेक्शन हो सके। तो दोस्तों, आपको पता चल गया चल गया होगा कि ये ट्रांसमिशन लाइन में जो बॉल हैं आपकी प्रोटेक्शन इत्यादि से सुरक्षा प्रदान करने के लिए प्रयोग में लाई जाती हैं। और क्वेश्चन ये भी आता होगा, ये कितने रंगों की होती हैं और ये इनका वेट क्या होता है, इनका डायमीटर क्या होता है और इनका आपका कलर कौन-कौन से कलर की होती हैं। तो चलिए फिर उस पर भी बात कर लेते हैं।
तो दोस्तों, इन बॉलों का स्पेसिफिकेशन के, के बारे में बात कर लेते हैं। यानी इन बॉल के कलर की बात करें तो कलर इनका वाइट, ऑरेंज और आपका रेड कलर, यानी तीन कलर की ये आपकी पाई जाती हैं। और इनकी थिकनेस की बात करें तो इनकी थिकनेस आपकी 25 एम एम के आसपास होती है। और वेट की बात करें तो वेट इनका पाँच से सात किलो के आसपास प्रति बॉल के किलो के आसपास इनका वेट होता है। और वारंटी की बात करें तो इनकी वारंटी आपकी टू ईयर की वारंटी होती है। इस प्रकार आपने देखा होगा ट्रांसमिशन लाइन में जगह जगह पर आपकी बॉल यानी वाइट, येलो, रेड इत्यादि कलरों की बॉल लगा दी जाती हैं। जहाँ पर आपकी ऊँची इमारतें होती हैं वहाँ पर जो ट्रांसमिशन लाइन गुजरती है वहाँ पर भी आपका प्रोटेक्शन के लिए ये आपकी बॉलों का प्रयोग किया जाता है ट्रांसमिशन लाइन के अंतर्गत, जिससे कि आपके छोटे एयरक्राफ्ट, वायुयान इत्यादि उनसे टकराकर दुर्घटनाग्रस्त ना हो जाएं। और जहाँ पर आपकी नदी किसी कोई ट्रांसमिशन लाइन नदी को क्रॉस करती है तो वहाँ पर आपका ट्रांसमिशन लाइन के बीच की दूरी आपकी ज़्यादा हो जाती है, तो जहाँ पर हाई स्पेसिंग होती है वहाँ पर भी इनका यूज़ किया जाता है। और पहाड़ी क्षेत्रों में खासकर इनका प्रयोग किया जाता है क्योंकि वहाँ पर ट्रांसमिशन लाइन की ऊंचाई ज़्यादा हो जाती है। तो दोस्तों, इंटरव्यू के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। और भी आपके दिमाग में कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट कर कर कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और हमें बता सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी कुछ इम्पोर्टेंट न्यूज़ यानी इन्फॉर्मेशन जो आपको देनी थी। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक बने रहे हमारे चैनल पर। और प्लीज़ चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें और प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। Thank you for watching this video.